Individualists का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Individualists जो है इंडिविजुअलिस्ट का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा Individualists को हम इंडिविजुअलिस्ट कहते हैं। और इंडिविजुअलिस्ट का अर्थ होता है व्यक्तिवादी। और व्यक्तिवादी का क्या मतलब होता है ये मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। व्यक्तिवादी उस व्यक्ति को कहते हैं जो व्यक्तिवाद का समर्थक होता है। और व्यक्तिवाद का मतलब होता है जो व्यक्ति व्यक्ति की स्वतंत्रता यानी कि एक इंडिविजुअल की स्वतंत्रता, व्यक्तिगत आत्मनिर्भरता पर बल देता है और उसका समर्थन करता है। यानी कि जो लोग एक व्यक्ति की आत्मनिर्भरता पर बल देते हैं और उसकी स्वतंत्रता को ही सबसे ऊपर रखते हैं, उनको हम व्यक्तिवादी कह सकते हैं। साधारण शब्दों में अगर हम समझें तो इसका अर्थ होता है कि स्वार्थ का जो समर्थन करता है और विशिष्ट समझे जाने वाले व्यक्तियों की जो महत्ता को स्वीकार करने की प्रवृत्ति होती है उसे हम व्यक्तिवाद कहते हैं। यानी कि जैसे आप देखेंगे कि भारत में जो है दर्शन की जब हम बात करते हैं तो किसी व्यक्ति पर आधारित कोई दर्शन नहीं है, लेकिन जब हम बात करते हैं पश्चिम की तो वहाँ पर जितने भी दर्शन हैं वो व्यक्तिवादी दर्शन हैं, यानी किसी एक व्यक्ति को लेकर वो चलते हैं। तो इस तरीके का जो भावना होती है किसी एक व्यक्ति को ही मेन रखने की या एक व्यक्ति को ही आगे रखने की, उसको व्यक्तिवाद कहते हैं। यानी कि जिसमें व्यक्ति जो है अपने स्वतंत्रता और अपने स्वार्थ के बारे में खुलकर बात करता है या उसकी महत्ता को मानता है, तो उसको व्यक्तिवाद कहा जा सकता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वे पहले के व्यक्तिवादियों के साथ सामूहिकता का डर साझा करते हैं, तो आप कहेंगे they share their earlier individualists a fear of collectivism. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।